नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे आफिशल यूटूब चैनल G.S.Y. नीरसर में, कैसे हैं आप सब? मैं उमीद करता हूँ, स्वस्थ होंगे, मस्थ होंगे, अपनी तियारी में ब्यास्थ होंगे. मित्रों आज की जो क्लास है ये, ये 2010 का पेपर है, और किसके लिए है? तो ये TGT, यानि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर में, जो आर्ड की भरती आई थी 2010 में, उसका जो पेपर हुआ था, उस पे हम लोग ब्याक्या देखने वाले हैं. आप जानते होंगे, उस टाइम भी 425 नंबर का पेपर हुआ था, वरतमान समय में 500 नंबर का पेपर हो गया है, ये पहले 425 प्लस 75 नंबर का इंटरव्यू होता था, जबकि अब इंटरव्यू का प्रावधान हटा दिया गया है, केवल और केवल 500 नंबर का पेपर है, तब के पास 2 घंटे का समय होता था, यानी 120 मिनट का टाइम होता था, और 125 कोस्चंस स्वाल्ब करने होते थे, सेम परिद्रिश आज भी है, 125 कोस्चंस आपको स्वाल्ब करने होते हैं, 500 नंबर का होता है, 120 मिनट आपको समय मिलता है स्वाल्ब करने के लिए, वयमार बेस पेपर होता है तो यह अमार आपको गोला करना होता है इन चारों में से जो राइट आंसर होगा प्रतेक का गोला काला करना होगा आपको जमा करना होगा इस टाइप से पूरी पक्रिया होती है तो हमें अम्मीद है कि ये सब आप लोग जानते हैं बस केवल और केवल तयारी की और जो है उनमोख है आईए देखते हैं हम लोग भी तयारी की तरफ ही आपका ध्याना कराना चाहते हैं 2010 का पेपर है पेन पेपर उखा के बढ़ लीजिएगा जहां पर आपको डाउट होगा थोड़ा सा डाउट किलियर कर लीजिएगा नोट डाउन कर लीजिएगा आईए देखते हैं 2010 के पेपर में जो पहला कोश्चन्स आया था कहा गया था अभिज्यान शकुंतलम के रजईता हैं अपसंस में हैं कालिदास, दांडी, बाणभट, भावभोती, राइट आंसर क्या होगा तो अभिज्यान सकुंतलम के लिए आप किसे जिम्मेदार मानते हैं अभिज्यान सकुंतलम अच्छी रचनाओं में शुमार है किसकी रचना है बस ये आपको बता देना था तो अभिज्ञान से गुंतलम आप जानते हैं कि बाबा कालिदास की रचना है जिन्होंने रगुवंसम को लिखा था, रेदु शिंगार को लिखा था, मेगदूत को लिखा था, कुमार शंभव को लिखा था, रगुवंस को लिखा था, यसे बहुत अच्छे अच्छी रचन तो जिन्होंने बंगाल सेली इस्टब्लिश की वही बंगाल पुनुर्थान यूग के प्रवर्तक रहेंगे यानि या उनी ना टेगोर रहेंगे राइट आंसर क्या बनेगा आउनी बाभू इस्दा राइट आंसर बढ़ता है पुछ लिया गया पौराणी रूप से प्रथम चित्रकार है पौराणी रूप से पहले चित्रकार माने जाते हैं तो आपसंस में हैं ब्रम्हा, महेश, विष्णू, नारद राइट आंसर क्या होगा पौराणी रूप से जो पहले चित्रकार हैं पहले चितेरे हैं उन्हें खारत में, लंडन में, अर्जंटीना में, मौनालिसा कहां पे शंग रहीत है, इसके बारे मापको बताना है, आप जानते हैं, मौनालिसा लियोनार्डो दबिंची की बहुत अच्छी रचनाओं में इस उमार है, राइट आंसर पेरिस के साथ बनेगा, इस दा राइट आंसर, पेरिस का यही लुब्रो वाला संगरहले है वहीं पे मुलूब से यह रखी हुई है तो राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाईए पेरिस इस दा राइट आंसर बढ़ते हैं नेश्ट कोस्टन की तरह पस संख्या पांच आपकी स्क्रिंट पे है पूच लिया गया लाष्ट सपर के नर्माता है लाष्ट सपर को किस ने बनाया लियोनाडो दा बिंची ने फ्रांस हाल ने राइफल ने और फिर गोंगा ने लाष्ट सपर को बनाने का काम किसका रहा है आप जानते हैं लाश्ट सपर बहुत अच्छी रचनाओं में शुमार है लाश्ट सपर राइट आंसर लियोनाड़ो दा बिंची के साथ लगाईए यह इस दर राइट आंसर बन जाएगा लाश्ट सपर यानि अंति ब्यालू किसकी रचना है? लाश्ट सपर लियोनाड़ो दा बिंची की रचना है एक यह साथ अंसर लगाईए बह चलते हैं नेक्ट कोश्चन की तरफ पर संख्याच है आपकी स्क्रिन पे है पूछ लिया गया प्रसिद्ध टीवी प्रोग्राम आर्ट अटेक आता है आर्ट अटेक कहाँ पे आता है? डिजनी पर आता है? पोंगू पर आता है? हंगामा पर आता है? या फिर जेटिक्स पर आता है? यह 2010 का प्रोग्राम था डिजनी चैनल पे आता था उस ताइम का जो है लेटिस्ट करेंट अफेर से कोश्चन यह बना था जिसे हम लोग बिविध की अंतरगत देखते हैं तो राइट अंसर डिजनी बन रहा है एके साथ अंसर फिट बैट रहा है ए इस दा राइट अंसर बरते हैं इस्ट कोश्चन की तरफ पर संख्या साथ आपकी स्क्रिन पे है पूचा जा रहा है कामशूतर के रचयता है आपसंस में है वात्षयायन, रामदेव, चरक, पाणनी कामशूतर के रचयता कोन है कामशूतर को किसने लिखा है तो कामशूतर की रचना मूलोफ ये वात्षयान जी की है आप जानते हैं इसका रचना का लगभग लगभग 600 इसा के आसपास मान लिया जाता है कामशुत्र का रचना कब का है लगभग लगभग 600 इसा माना जाता है तो याद रखना एक एसाथ आंसर बन रहा है पढ़ते हैं next questions की तरफ पसंख्या आपकी screen पे है पूछ लिया गया तैल विधा में कारे करने वाले प्रथम भारती चित्रकार हैं आप संस में हैं राजा रभी बर्मा, 37 गुजराल, MF उशैन, रणभी रशिंग, फिष्ट तैल विधा पे काम करने का काम किसका रहा है आप जन का जन्म केरला कलिमनूर में हुआ, राइट आंसर क्या होगा? राजा रभी बर्मा होगा राजा रभी बर्मा होगा राइट आंसर क्या बनेगा? तो नील नदी की घाटी में जो शभिता पनपती है उसे हम लोग मिस्र यानि एज़ेप्ट की शभिता के नाम से जानते हैं C के साथ आंसर लगाईए अफरीका महादियूप में पाया जाने वाला कौन मिस्र राइट आंसर C के साथ बनेगा C is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरफ पसंख्या 10 आपकी screen पे है पूँच लिया गया है दच्छनी भारत का कौन सा केंदर प्रोगेतिहासिक चितरों के लिए मशरूर है आपसंस में हैं बेलारी, मदराज, लोथल, करनाट का आप जानते होंगे दच्छन भारत में प्रोगेतिहासिक काले के जो चितर पाये जाते हैं वो बेलारी में पाये जाते हैं तो right answer A के साथ लगाईए बेलारी is the right answer बेलारी is the right answer A के साथ answers लगाईए बढ़ चलते है next questions के तरफ पसंख्या 11 आपकी screen पे है पूँच लिया गया कालिया घाट या फिर कालिया घाट या फिर कालिया घाट कालिया घाट के चितरों के चितरकार की प्रेणा बनी है यामनी राय रविंदर नाथ टेगोर बीस गायत अंडो या फिर अमरता सेरगल तो काली घाट के चित्रों की प्रणा मुलूप से किसके द्वारा बनाई गई थी, काली घाट किसके लिए खास रहा है, तो यामनी रंजन राय के लिए रहा है, एक एसाथ आंसर लगाईए, एस दर राइट आंसर परफेक्ट बैठ रहा है बढ़ते हैं, नेस्ट कोश्चन्स की तरह प्रसंख्या बारा आपकी स्क्रिन पे है, पूँच लिया गया निम्रिखित में से कौन चित्रकार नहीं है, आपसंस में है, जी आर संतोष, केके हबबर, वियस गायता अंडो, भुपेन हजारिका, आप देखेंगे, असमिया गायक होते हैं, भुपेन हजारिका, तुराइट आंसर भुपेन हजारिका लगाईए, 2010 का हम लोग वेपर स्वाल्व कर रहे हैं, उस टाइम भुपेन हजारिका पे कोश्चस बना था, डी के साथ आंसर लगा लीजिए, ये एक अच्छी लेबल के गायक है, लोग कलाकार है, डी इस टा रइट आंसर लगाईए, चितरकारिता से इनका संबंध है, नहीं, पर संख्याज तेरा की बात करते हैं, पुछा गिया रंग क्या है, कलर इस्टिक है, कलर बॉक्स है, कलर गेक है, या फिर प्रकाश का गुण है, आप जानते हैं, रंग प्रकास का गुण होता है, प्रकास का गुण इस दा राइट आसर कलर क्या होता है लाइट क्या होता है तो रंग प्रकास का एक गुण होता है राइट आसर फौर्थ के साथ लगाईए डी इस दा राइट आसर बढ़ते हैं next questions की तरफ पर संख्या 14 एपकी screen पर है पूछा जा रहा है दजला फरात नदि प्रियाग यही उत्तर बुर्देश वाला है याद रकना अलहाबाद जिसे कहा जाता है एके साथ answers लगाईए पर चलते है next questions की तरफ प्रस्रंख्या 16 आपकी screen पे है पूछा जा रहा है बनी ठनी नामक चितर सैली किससे संबंधित है किसनगर से कोटा से बूंदी से गढ़बाल से बनी ठनी नामक चितर सैली मुलूप से किससे संबंधित है तो बनी ठनी का संबंधित है आप जानते है भारत की मोनालिसा जिसे कहा जाता है किसन अगर सैली में बनी हुई है राधा की रूप में इसका चित्रन हुआ है बढते हैं नेस्ट कोश्चन्स की तरफ तस संख्या सत्तरा आपकी स्क्रिन पे है पूछा जा रहा है रंगोली मुख्य रूप से बनाई जाती है आपसंस में हैं कैनवास पर, कागज पर, जमीन पर या फिर दिवाल पर आप जानते हैं रंगोली बहुत अच्छा चित्रन होता है और इसका चित्रन मुलूप से कहां पे किया जाता है जमीन पर किया जाता है तो राइट आंसर B के साथ लगा लीजिए जमीन इस दा राइट आंसर यानि B इस दा राइट आंसर बढ़ते हैं नेश्ट कोस्टन की तरफ पर संख्या ठारा आप की स्क्रीन पर है पुछा जा रहा है दो बिंदों की मद्ध की दूरी को क्या कहा जाता है आकार कहा जाएगा रेखा कहा जाएगा ले कहा जाएगा या फिर स्रीयोजन कहा जाएगा दो बिंदों है आपस में मिरा दो क्या बनेगा तो रेखा बनेगा राइट आंसर C के साथ लगाईए C is the right answer बढ़ते हैं एक्ट कोस्टन की तरफ बढ़त दसे विशनों से शिव या फिर दलाई लामा से आप जानते है अजनता बही जो औरंगा बाद में इस्थित है औरंगा बाद यानि महाराष्ट्रा में इस्थित कितने चितर पाये जाते हैं अजनता में तो आ से अजनता यानि 30 चितर मुल रूप से आसे जनता 30 चित्रान पाये जाते हैं बहुत धर्म से संबन्धित है एक एसाथ आंसरस लगाईए बढ़िए next questions की तरफ करसंख्या 20 आपकी screen पे है पूछ लिया गया 20 number questions कहा जा रहा है निम्रकित में से भारती अलंकारन की प्राचीन विसेस्ता कौन सी रही है वरन लाय रेखा आकरती भारती अलंकारन की प्राचीन विसेस्ता कौन सी है इसमें से आप जानते हैं प्राचीन विसेस्ता लाय को यहाँ पे महतु दिया जा रहा है यहाँ पे लाय को बताया जा रहा है तो प्रियोग में मुलूप से लाइका प्रियोग बिशेश रूप से तालों में किया जाता है लाइका ताथ पर गती से भी कई जगे होता है याद रखना है तो राइट आंसर सी के साथ लगाईएगा लाइज़ दा राइट आंसर प्रसंख्या एक केस की बात करते हैं पूछा किया निर्त्यांगना सुधा चंदन की फिल्म है सुधा चंदन की फिल्म कौन सी है पायल की जंकार नाचे मयूरी डांस इंडिया डांस या फिर आजाना चले निर्त्यांगना सुधा चंदन की जो फिल्म आई है वो नाचे मयूरी है C के साथ answers बन रहा है C is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरब पर संख्या 22 आपके screen पे है पूछा जा रहा है प्रती तीन वर्स की होने वाली अंतर राष्टिय चितरकला प्रदरसनी है राष्टिय चितरकला, त्रियोगरा, त्रिपाथगा या फिर त्रनाले राइट answer क्या होगा तीन वर्स पे होने वाली अंतर राष्टिय चितरकला प्रदरसनी को हम लोग किस नाम से पुकारते हैं ज्यादा तर उसका famous नाम क्या रहा है तो आप जानते हैं उसे त्रनाले के नाम से कहा जाता है फूर्थ के साथ आंसर लगाई है त्रनाले इस दा राइट answer डी इस दा राइट आंसर बरते हैं next questions की तरा प्रसंख्याते ही सापके screen पे है पूछा जा रहा है वास तकनीकी की रखा है भारतिय कलाओं से प्रेरित रही है लेकिन तकनीकी कौन सी है इटैलियन है, इरानियन है, मंगोलियन है या फिर चीनी जापानी है आप जानते होंगे वास शित्रन में मुलूप से रेखा तो भारतिय होती है लेकिन तकनीकी चीनी और जापानी रही है फूर्थ के साथ राइट answer बनेगा चीनी जापानी इस दाराइट answer यानि चोथा इस दाराइट answer बन रहा है डी के साथ answer लगा लेजिए बढ़ते हैं नेक्ट कोस्टन की तरफ प्रेस संख्या 24 आप की स्क्रिन पे है पूछा जा रहा है मुगल चित्रकला सेली का स्वरन यूग कहा जाता है बाबर का जहांगीर का अकबर का या फिर साह जहांगा तो मुगल चित्रकला का स्वरन यूग कौन सा होता है मुगल चित्रकला का स्वरन यूग आप जानते हैं जहांगीर के काल का होता है मुगल चित्रकला का स्वरन यूग जहांगीर का काल होता है जब कि अगर पूछ लिया जाए कि मुगल कला यानि मुगल साहित और कला का जो स्वान यूग होता है वो अकबर का काल होता है तो अगर कला और साहित सब्द जुड़ जाए तो अकबर का लगाईएगा अगर केवल चितरकला सब्द जुड़ा जाए तो जहांगीर का लगाई तो हभी बतानवीर उर्दो हिंदी के प्रसिद्ध नाटक कार है जन्म 1923 में बताया जा रहा है मृत्यू 2009 में हो जाती है तो क्या है एज़ा नाटक कार के रूप में है एक एसाथ आंसर लगाईए नाटक कार is the right answer नाटक कार is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरब पर संख्या 26 आपकी स्क्रिन पे है पूछा जा रहा है इसाई धर्म की पुस्तक बाइबिल की मूल रूप से किस भासम लिखी गई लेटिन में जर्मनी में अंग्रेजी में या फिर हैब्रू में तो इसाई धर्म के पुस्तक जो Bible होगी, Bible की रचना आप जानते हैं, इसाई धर्म की अच्छी पुस्तक है Bible, Bible हेब्गु भासा में लिखी गई है, D के साथ आंसर लगाई है, हेब्गु इस दा राइट आंसर, बढ़ते हैं next questions की तरफ, पुछा गया Homer द्वारा लिखे तो मह पुछा जा रहा है नई फिल्म रंगरसिया ने मुखित में से किस कलाकार के जीवनी प्याधारित है, अकबर पदमसनी, यामनीराय, सब्रावाला, राजा रभी बर्मा, रंगरसिया फिल्म जो होती है, आप जानते हैं रंगरसिया फिल्म किस प्याधारित है, तो वही जिन अमरतु की कला किस देश के कला को कहा जाता है, हमरतु की कला मिस्र की कला को कहा जाता है, फूर्थ की साथ आंसर लगाईए, भी इस दराइट आंसर, बलते हैं next questions की तरफ, परसंख्या 30 पूछा जा रहा है, कौन असा मुगल सामराटी चितरकला का सबसे अच्छा समझता था, चितरकला को बढ़ियां से समझता था, हमायू, साज, अकबर, जहांगीर, तो चितरकला को सबसे अच्छा समझने वाला चितरकार, जो है, साथ रहा है, वो रहा है, जहांगीर, अगर एक ही चितरन को मुलूप से 4-5 चितरे मिल करके बनाए, तब भी जहांगीर बता देता कौन सा भाग किस चितरकार ने बनाया है, तो बहुत पारिकी सा सक रहा है, चितरकला के लिए बहुत योग सा सक रहा है, जहांगीर के साथ आंसर लगाईए, फोर्थ is the right, आंसर एनिडी is the right आंसर, बढ़ते हैं next questions की तरफ, परसंख्या एक अत्तिस आपके स्क्रिन पर है, आर मिनार हैदराबाद में पाया जाता है, हैदराबाद में इस्तित है, कुतबद साह वाला है, हैदराबाद वही कुलू कुलू साह, आप जानते होंगे न, कुली कुतबद साह, तो right आंसर हैदराबाद लगाईए, सी इस दा right आंसर, बढ़ते हैं next questions की तरफ, परसंख्या आप जानते होंगे भारतिय सुन्दरी जो चित्रन है, जहांगीर कल का अच्छा चित्रन है, भारत कला बनवारानसी में सुरच्छी तरखा हुआ है, बी के साथ आंसर लगाईए, बी इस दा right आंसर, ये ताल पत्रों पे बनाया गया था, याद रखना, बी के साथ आंसर ल माना जाता है, बहुत अच्छा उधारन माना जाता है, फोर्थ के साथ आंसर लगाईए, बढ़ से लिए next questions की तरफ, प्रस रंख्या 34 पूचा जा रहा है, रोडस के द्वारा किन रंगों की द्रिश्यान भूती होती है, आपसंस में हैं लाल पीला, सफेद काला, हरा पीला या फिर मोल रूप से नेला पीला, रोडस के द्वारा किस रंगों की द्रिश्यान भूती होती है, रोडस के द्वारा अगर बात करें, तो कौन से रंग दिखाई देते हैं, तो काला और कैसा दिखाई देता है, कुछ लोग कहते हैं सफेद काला दिखाई देता है, बुरा होता है सबसे पहला पदमसरी किस कलाकार को मिलता है आप जानते हैं 1950 के आसपास किसको मिल जाता है 1950 के आसपास सुधी रंजन खासगीर को मिल जाता है डाटा तो राइट आंसर ए के साथ नहीं बी के साथ आंसर लगाईए पदमसरी वही भारा सरकार जो देती है सबसे योग्य पुरुषकार होता है C के साथ नहीं B के साथ आंसर लगा लीजिए बढ़ते हैं next questions के तरफ प्रसंख्या साइटिस पूछा गया राग गार्डन के सहर में इस्थित है पैंगलूरू, चंडीगड, जैपूर, हैदराबाद राइट आंसर क्या होगा चंडीगड, तराइट आंसर, राग गार्डन कहां पे है चंडीगड में इस्थित है राग गार्डन का निर्माड भी मुलूप छे किस ने करवाया था आप जानते हैं रोग लेलर आते हैं कौन, मकैनिक होते हैं नेकचंद, नेकचंद खत्री के द्वारा नेकचंद खैनी के द्वारा जो नाम होता है, नेकचंद हमने नाम पढ़ा है और नेकचंद के द्वारा ही राग गार्डन को बनाया जाता है चंडीगड में सी के साथ आंसर सगाईए, सी इस दा राइट आंसर बढ़ते हैं next questions के तरफ प्रसंख्यानते साब के screen पर है पूछा जा रहा है निमिकित में से गरम रंग कौन सा है बैगनी, लाल, हरा, भूरा गरम रंग आपको बताना है इसमें से गरम रंग कौन सा होगा तो आप जानते हैं लाल रंग जो है प्राक्रम, साहा, जो है संगारिता और तेब्र, कामो के भावना, अभिव्यक्ति करन यह सब कुछ दर्स आता है यह गरम स्रेणी के अंतरवगत आता है तो लाल को right answer लगाई है यह C के साथ answers fit by it दियाएगा बढ़ते हैं next questions के तरव प्रस रंग्या 49 पूछा जा रहा है नमलकित में से किस रंगों को मिला करके नारंगी रंग बनाया जाता है हरा लाल मिलेगा, पीला लाल मिलेगा पीला नीला मिलेगा, या फिर लाल नीला मिलेगा तो आपको चाहिए नारंगी रंग तो पीला प्लस लाल मिला दीजे आराम से मिल जाएगा आपका पीला प्लस राइट आंसर C के साथ बनेगा बढ़ते हैं next questions की तरफ प्रसंख्या 40 पूछा जाता है खजुराहो किस कला के लिए प्रसिद्ध है खजुराहो किस कला के लिए प प्रसंख्या 41 पूछ लिया गया इंद्र धनुष के रंगों का करम बताईए इंद्र धनुष में विप जोर में कैसा रंग होता है लाल पीला स्वरी हरा लाल पीला आसमानी बैगनी नारंगी नीला बैगनी नीला आसमानी हरा पीला नीला नारंगी लाल पीला बैगनी हरा लाल, आस्मानी, नारंगी, नीला, या फिर आस्मानी, नीला, भैगनी, हरा, भीला, लाल, नारंगी, राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर क्या होगा, तो इसे अगर पहचानना है आपको, तो सबसे बढ़िया प्रकुरेणन येकल होता है, सबसे बढ़िया जिसमें सबस पूछा जा रहा है पेश्टल रंगों के लिए उपरियुक्त कागच क्या है आपसंस में हैं चिकना सफेद मोटा हस्त निर्मित भूरा कुर्दरा या फिर टेक्स चार्ड कागच पेश्टल रंगों के लिए बढ़िया कागच कौन सा होता है पेश्टल रंगों के लिए भू मंटी और नाटी आकर्टियां कैसी दिखाई देती है कहां पे? मंटी नाटी आकर्टियां वहीं पे दिखाई देती थी बरते हें next questions की तरव policy 44 पूश लिया गया ilora की प्रसिध्धी का कारण क्या है? चतर सहली? कैलास मंदिर? धार्मिक बिशेवस्तू या फिर नटराज की मूर्थी आप जानते हैं लोरा के प्रसिद्धी का कारण का इलास वंदिर रहा है तो C के साथ answers बैठाईए C is the right answer C is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरब प्रेस संख्या 45 पूछ लिया गया है बिश्व का सबसे बड़ा इस्तूफ कहां इस्तित है बिश्व का सबसे बड़ा इस्तूफ कहां पे है भारत में, जावा में, स्रिलंका में या फिर अफ़गानिस्तान में आप जानते होंगे बिश्व का सबसे बड़ा जो इस्तूफ होता है जावा में होता है नौई शताब देके आसपास सैलेंद राजवंस के द्वारा बनमाया जाता है बोरो बादूरू का इस्तूफ बोला जाता है उसे बोरो बादूर का इस्तूफ या फिर बादूरू का इस्तूफ राइट आंसर जावा बनेगा C is the right answer लगाईए C के साथ आंसरस बनेगा बढ़ते हैं next questions के दरब प्रसंख्या 46 आपके स्क्रिंट पर है पुछा गया राजा रभी बर्मा का जन्म किस राज़े में हुआ था आपसंस में हैं उडिशा राजे केरला राजे मद्य परदेश या फिर गुजराद राज रभी बर्मा का जन्म किस राजे में हुआ था राज रभी बर्मा का जन्म आप जानते हैं केरला कली मन्नूर में होता है राइट आंसर C के साथ बनेगा C is the right answer जाद रखना 29 अप्रेल 1846 को केरला कली मननूर में का जन्म होता है C के साथ आंसरस लगाईए तो टेरा कोटा के लिए मुल रूप से क्या प्रसिद्ध है जादा तर तो फेमस है गोरकपुर तो गोरकपुर और बस्तर दोनों आपसंस में हैं फिलहाल दिक्कत हो जाएगी इस कोश्चंस में क्योंकि बस्तर भी टेरा कोटा के लिए फेमस होता है और गोरकपुर भी टेरा सिधे दे दिया गया है तो बस्तर टेरा कोटा के लिए ज़्यादा फेमस है बस्तर के टेरा कोटा की विख्याती जो है ज़्यादा फेमस रही इसकी सेला करतियां बहुत अच्छी रही है तो हैं पर बस्तर राइट आंसर लगाईएगा बस्तर ठीक है गोरक पुरमत बढ़ते हैं next questions की तरह परसंख्यान तालिस पूछा जाता है वस्तरों की डिजाइन सरबाधिक लोक अप्रिये फूल है गुलाब कुमुदनी कमल गेंदा वस्तरों की डिजाइन में ज्यादा तर पहनने वाले कपड़ों में ज्यादा तर डिजाइन कौन सी मिलती है तो आप जानेंगे कुमुदनी का फूल ज्यादा बनाया जाता है C के साथ answers लगाईए यानि third is the right answer बन रहा है बढ़ते हैं next questions की तरह प्रसंख्यान चास पूछ लिया गया महतमा बुद्ध के पूर्ब जन्मों की कालपनिक कथाएं किस से संबंद हित हैं पंचितत्र हितोपदेश जातक कथाएं फिर इन मेंशे कोई नहीं महतमा बुद्ध के पूर्ब जन्मों की जो कालपनिक कथाएं मानी जाती हैं उसका कहा जाता है जातक कथा से संबंद है बिलकुल B के साथ answers लगाईए B is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरह 50 number questions कह रहा है प्रोफिसर मदन लाल नागर थे च सख्या क्यों आपके स्क्रिन पे है पूछा जा रहा है आधुनिक कला के बादों का जन्मस्थान क्या रहा है आधुनिक कला के बादों का जन्मस्थान जर्मनी रहा इंगलेंड रहा अमेरिका रहा या फिर फ्रांस रहा राइट आंसर क्या होगा आधुनिक कला के बादों क को जन्म कहा हुआ था इस्पैन में हाला एंड में पेरिश में आफिरेटली में आप जानते होंगे पाबलो रूपीकासो का जो जन्म होता है 25 अक्टूबर 1881 बीकूर लगभग लगभग इस्पैन में हो जाता है तो इस्पैन राइट आंसर बनेगा इस्पैन राइट आंसर मलांगा इस्पैन इस दराइट आंसर यानि एस दराइट आंसर बन रहा है एस दराइट आंसर याद रखना बढते हैं नेक्ट कोश्चन की तरफ पस संख्या त्रेपन की बात करते हैं पूछा गया दा इस्टीडियो का कलाकार कौन था आपसंस में है कूरबे पिकासो इस्टीडियो को किसने बनाया है कूरबे की बहुत अच्छी रचना है एक एसाथ आंसर बन रहा है कूरबे इस दराइट आंसर यानि एस दरा राइट आंसर बनते हैं नेक्ट कोश्चन की तरफ पसंख्या चोगन पूछ लिया गया त्रिनहपर भौजन का चितरकार कोन था त्रणपर भोजन माने हैं, कूरबे हैं, मोने हैं, सिंजा हैं, राइट आंसर क्या होगा त्रणपर भोजन अच्छी रचना है, त्रणपर भोजन माने की बहुत अच्छी रचना है एक इसाथ आंसरस लगाना होगा, A is the right answer, A is the right answer एडार माने राइट आंसर बनेंगे या फिर एडार माने कई जगए लिखा मिलता है तो एडार माने या फिर एडार आवरण माने जो नाम समझ में आता है उससे याद रखना की तरंड पर भोजन अच्छी र利चना है डार माने की एक साथ आंसर लगाईए बढ़ते हैं next questions की तरफ पर संख्या पच्पन पूछ लिया गया कला में आकरतियों के चित्रन का निसेध किया गया है गोथिक कला में, इसाई कला में, बेंजोटाइन कला में और फिर रोमन कला में कला में आकरतियों की चित्रन का निशेद कहा किया गया है कला में आकरतियों की चित्रन का निशेद जो है मुल रूप चे बेंजोटाइन कला में किया गया है तो B के साथ आंसर लगाना पड़ेगा बेंजोटाइन इस दा राइट आंसर बढ़ते हैं next questions की तरह प्रस संख्या 56 पूछा जाता है तीसरी स्रेंडी का डिब्बा करती का चितरकार कौन है दो मिये हैं पिकासो हैं माने हैं या फिर वानगो है तीसरी स्रेंडी का डिब्बा किसकी रचना है तो दो मिये की रचना है दो मिया एक उत्साही लोक्तं अंदरवादी कालाकार रहे हैं right answer a के साथ लगाई है दो मिया is the right answer दो मिया is the right answer यानि 1st के साथ right answer भैट रहा है बढ़ते है next question के तरफ प्रसन्ख्या 57 पूछा जाता है जोगी मारा किस लिए प्रसिद्ध है जोगी मारा किसले प्रशित्ध है, मूर्तियों के लिए, भित्य चित्रन के लिए, योगियों की समाधि के लिए, फिर नमेशे, कोई नहीं जोगी मारा किसले फेमस होता है जोगी मारा का संबंध किस से रहा है तो आप जानते हैं जोगी मारा का संबंध भित्ती चित्रन से रहा है B के साथ आपको अंसर्स लगाना होगा B is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरह प्रस संख्या 58 के एकर बात करते हैं पूछ लिया जाता है 58 में कि बदामी गुफाये किस राज्य में इस्थित हैं आपसंस में हैं बिहार राजे उडिशा राजे मध्यपरदेश या फिर महाराष्टर बदामी की अगर बात करते हैं बदामी गुफा महाराष्टर में पाई जाती है फोर्थ के साथ आपको अंसस लगाना होगा महाराष्टर इस धराइट आंसर यानि डी इस धराइट आंसर बरते हैं नेस्ट कोस्टन की तरफ प्रसंख्या उनसेट पूछा जाता है 2010 का पेपर हम लोग शॉल्ब कर रहे हैं ये दिमाग में होना जीए पोधी जित्रों का निर्माण किस राजवन से ने करवाया था आप संस में है पाल सेली जैन सेली गुर्ट सेली या फिर हिंदू सेली पोधी चित्रन का निर्माण किस ने करवाया आप जानते हैं शात्मी सताब्दी के आस पास जो आती है सेली धर्म पाल जहां का बहुत अच्छा सासक होता है और मुलूप से बहुत धर्म के अनुवाई होते हैं वो लोग वही पोथी चितरन का कारे करवाते हैं यानि पाल सेली is the right answer, first is the right answer first is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरफ प्रसंख्या साथ आपकी स्क्रिन पे है साथ number questions पूछ रहा है हुमायू का दर्बारी चितरकार कहां का रहने वाला था अपसंस में हैं हिरान, अफगानिस्तान, काबूल, तासकन हुमायू का जो दर्बारी चितरकार था उसका संबन्ध कहां से रहा है हुमायू का जो दर्बारी चितरकार था आप जानते होंगे हुमायू का दर्बारी चितरकार कौन रहा है मिर सयदली और खौजा अबू समद सिराजी तो इनका समंद कहां से रहा इरान से रहा तो एक साथ answers लगाईए A is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरह पस संख्या 61 आपके स्क्रिन पे है तुछा जा रहा है असोक के किस अभिलेक पर मयूर की आकरती है मयूर की आकरती किस वाले अभिलेक पे है अलाहाबाद में है लुंबनी में है सारनाथ में है या फिर नंदगड में है आप जानते होंगे असोक का कौन सा सिलालेख ऐसा है जहां पे मुलूप से मयूर की आकरती यानि मोर बना हुआ है तो मोर बना हुआ आकरती मुलूप से बिहार राजी में पाया जाता है नाम होता है नंदनगड कहां पे है बिहार में बिहार वही सुसासन बाबु वाला या न पूंदी सेली का राग दीपक चितरन मुलूप से कहा का है राग दीपक जो चितरन है मुलूप से बूंदी सेली की विशेषता है तो आपको राइट आंसर D की साथ लगाना होगा बूंदी सेली is the right answer यानि D is the right answer बढते हैं next questions की तरफ प्रसंख्या 63 पूछा जाता है उदाइगिरी की गुफा किस धर्म से संबन्धित कला को दर्साती है आपसंस में हैं बहुत धर्म को हिंदू धर्म को जैन धर्म को या फिर इशाई धर्म को उदाईगेरी की जो गुफा है कौन से धर्म को दरसाती है तो हिंदू धर्म को दरसाती है C के साथ आंसरस लगाईए हिंदू धर्म is the right answer यानि C is the right answer बढ़ते हैं नेस्ट कोस्टन की तरब प्रस संख्या चोंसर पूशा जाता है आधुने के भारतिये चितरकारों में कौन लोग कला से प्रभावित कलाकार रहा है आप संस में हैं नंदलाल बशू कनू देशाई यामनी रंजन राय या फिर मुकुलचंद डे आधुने के भारतिये चितरकारों में कौन लोग कला से प्रभावित कलाकार रहा है लोग कला से प्रभावित कलाकार इसमें से कौन रहा है आप जानते हैं याम नीरंजन राए राइट आंसर संख्या 65 पूछ रहा है प्रख्याच चित्र बीनस को किसे ने चित्रित किया है आपसंस में है बैती चली ने, रूवेंस ने, राइफल ने या फिर वान डेन, वाइन ने तो बीनस का मुलूप से चित्रण किस के बारा किया जाता है बीनस को चित्रित करने का काम मुलूप से किस का रहा है तो आप जानते हैं फेमस चित्र होता है थोड़ा सा ब्यत्ती चेली के चिरस नमानी जाती है A के साथ आंसर लगाना होगा ब्यत्ती चेली is the right answer सबस्वेश चितर होता है ब्यत्ती चेली का तो A के साथ आंसर आपको फिट बैठाना होगा A is the right answer बरते हैं next questions की तरह प्रसंख्या चाचट पूछा जाता है बाग की गुफाएं इस्थित हैं कहाँ पे उत्तर प्रदेश में मद्य प्रदेश में राजस्थान में या फिर उत्तरा खण में बाग की गुफा कहाँ इस्थित है बाग की गुफा कहाँ पाई जाती है तो सोया हुआ प्रदेश मद्य प्रदेश इसका right answer बनेगा, C is the right answer, यानि मध्यप्रदेश is the right answer, मध्यप्रदेश is the right answer, बढ़ते हैं next questions की तरह, question number, सरसट की अगर हम लोग बात करें, तो question number सरसट आपके screen पे आने वाला है, पूछा जा रहा है सरसट number questions में, निमलिखित मेंशे कौन सा जलरंग, आद्र माध्यम नहीं है, आद् ठंडा वाला माध्यम नहीं होता है, टेमपरा, वास, वाटर कलर, या फिर पेस्टल, तो आप देखेंगे, आद्र माध्यम यानि गीली दिवाव में पे चित्रण नहीं होता है, ऐसा पूछा जाना है, इसका कुल मिला के कहने का आतलव यह है, कि जलरंग का माध्यम नहीं ह होता है तो यह पर पेस्टल आएगा डी के साथ आंसर बैठेगा पेस्टल रंग इस दा राइट आंसर बढ़ते हैं नेस्ट कोश्चन की तरफ प्रसंख्यान सथ पूछा जाता है चित्रकार एम एफ हुशेन का पूरा नाम क्या है मुहम्मद फिराक हुशेन मुहम्मद फिदा फुशेन तो आप जानते हैं मक्बूल फिदा हुशेन पूरा नाम होता है मैं फुशेन का राइट आंसर टू के साथ है यानि बी के साथ बनेगा बी इस दा राइट आंसर बढ़ते हैं नेस्ट कोश्चन की तरफ प्रसंख्या 69 पूछा जाता है 69 में कहा जाता है कौन बनेगा करूणपती दुतिये के मुखल रुपशे होस्ट असर कोन रहे हैं तो अमिताब बच्चन रहे हैं बी के साथ आंसर लगाना अमिताब बच्चन इस दा राइट आंसर अंसर अमिताब बच्चन A2 इस दा राइट आंसर बड़ते हैं next question की तरफ क्रसंख्या 70 आ आप जानते हैं बाबा रभीन नाथ टेगोर हैं राइट आंसर B के साथ बनेगा रभीन रनाथ टेगोर इस दा राइट आंसर यानी B is the right आंसर बड़ते हैं next questions की तरह प्रसंख्या कत्तर पूछा जाता है चित्रकार मगबूल फिदा हुशेन की नाकरतियों को उनकी पहचान क साथ जोड़ देते हैं गायों को गड़ियालों को घोड़ों को या फिर बगरियों को आप जानते हैं मकबूल फिदा हुशन की अच्छी रचना है घोड़ा और घोड़ा में मुलूप से इन्होंने चित्रन किया है राइट आंसर बी के साथ लगाईए बहुमखी प्रतिभा क किसके रहे रहे बाज के लिए मैना के लिए तोता के लिए मुर्गा के लिए तो आप जानते हैं उस्ताद मंसूर मुलूप से बाज पच्छी के लिए ज्यादा फेमस रहे हैं उसके बाद टर्की काक के लिए रहे हैं फिर मोर मोरनी के लिए रहे हैं राइट आंसर बाज ल या फिर यामनी रंजन रहा है तो भालतिय सिल्प सडांग पुस्तक की लेखक आउनी बाबू है निया उनी द्रनाट ठाकूर है सी के साथ आंसर बनेगा सी इस दराइट आंसर हो जा रहा है सी इस दराइट आंसर बढते हैं नेक्स्ट कोश्चन की तरह पर संख्या 74 पूछ र राज्यों में है पूछा जाता है निम्लिखित में से कौन चितरकला है तो प्रियोग तो नहीं होता है हैंड मैं पेपर कांटेट पेपर कांटेश स्वेपर या फिर बांड पेपर आप जानते हैं चितरकला में बांड पेपर का प्रियोग कभी नहीं किया जाता है बांड पंचमणी का संवंध किसे रहा है तो पँचमणी मध्य प्रदेस के छेटर में आती है। राइट आंसर C के साथ बनेगा, C is the right answer, मध्यप्रदेश is the right answer, बढ़ते हैं next questions की तरब, पर संख्या 77 पूछा जाता है, बेद कितने हैं, पांच हैं, चार हैं, आठ हैं, तीन हैं, राइट आंसर क्या होगा, बेद कितने हैं, बेद कितने हैं, तो बेदों की संख्या 4 होती है आप जानते हैं, साम बेद, रिक बेद, चुर बेद, अधर बेद, राइट आंसर क्या होगा, थर्ड यानि, चारो बेद is the right answer, पर संख्या 78 की बात करते हैं, 78 में पूछा जाता है, रामाएड के रचईता हैं, रामानन सागर जी हैं, तुलसी दास जी हैं, महरस बालमीक ज जी हैं, नारद मुनी जी हैं, बहुत सारे लोग रामानन सागर राइट आंसर लगा देंगे, लेकिन आप जानते हैं, रामाएड के रचईता महरस बालमीकी हैं, जबकि रामचरी तमानस के रचईता बाबा दुलसी दास हैं, और रामानन सागर ने रामचरी तमानस और रा आचारे भारत मुनी के अनुसार रसों की संख्या कित्ती है 10 है 9 है 8 है 11 है आप जानते होंगे भारत मुनी के अकार्डिंग रसों की संख्या कित्ती बताई जाती है तो मोल रूप से भाव तो बता दिये जाते हैं कि ये 8 ही कहते हैं रसों की अनुसार ये 8 रस मानते हैं केवल और केवल 8 रस ही मानते हैं तो इनकी अकार्डिंग 8 रस ही बताये जाते हैं भरतरे मुलूप से 8 रसों का भाव दिया है 8 रस ही मानते हैं तो B की साथ आंसस देना होगा बढ़ते हैं निष्ट कोश्चन्स की तरह प्रसंख्या आठ पूछा जा रहा है सुरी असी नंबर कोश्चन्स पूछा जा रहा है चितर बागे कितने तो तुम आने गए हैं 6, 5, 7, 3 आप जानते होंगे रेखा वरनतान गठन आकरती अंतराल रेखा वरनतान गठन आकरती और आनतराल के साथ सथ गठन भी आता है तो राइट आंसर 6 के साथ जाएगा 6 इसदा राइट आंसर रेखा वरनतान गठन आ करती कुल मिला करके 6 आते हैं 6 is the right answer यानि 1 is the right answer बनेगा प्रसंख्या क्यासी के तरब बढ़ते हैं एटीवन में पूछ लिया गया है कांगला सली के चितरों का मुख्य चितरन क्या रहा है राधा क्रिशन का प्रेम रहा, सीता राम का प्रेम रहा, शुपारबती का प्रेम रहा या फिर कामदेवरती का प्रेम रहा तो कांगला सली में आप जानते है जाह जाता जो डाटा मिलता है राधा कर्शन के प्रेम का दरसाया जाता है तो A के साथ आंसर लगाना होगा A is the right answer प्रिये बसू क्या रहा है प्रिये बिसे रहा है राधा और कर्शन का प्रेम तो B के साथ आंसर्स लगाना पड़ेगा नहीं A के साथ आंसर्स लगाना होगा राधा और कृष्ण इस दराइट आंसर बढ़ते हैं नेक्ट कोश्चन की तरफ पसंख्या 82 पूछा जाता है जोधा भाई पतनी थी जोधा भाई किसके पतनी थी जोधा भाई का जो संबन रहा है जोधा भाई अकबर की पतनी थी एके साथ आंसर्स लगाईए A is the right answer विहारी मल्की पुत्री होती है राजकुमारी जोधा याद रखना एके साथ आंसर्स बनेगा अकबर की पतनी हम लोग 2010 का पेपर सॉल्व कर रहे हैं उसमें से 125 कोश्चन्स पूछे गए थे उसी करम में हम लोग 83 नंबर कोश्चन्स की तरफ बढ़ चुके हैं 83 नंबर में पूछा जाता है रेखाओं द्वारा भाव प्रतर्सन किस सैली की विसेशता है अपसंस में है अजन्ता सैली की मोगल सैली की बाग सैली की या फिर राजस्थानी सैली या रेखाओं द्वारा भाव प्रतर्सन किस सैली की विसेशता रही है तो रेखाओं के द्वारा भाव प्रतर्सन मून लूपस्ये होता है वग अजन्ता कि द्वारा होता है एक किसा छान्सस लगाईए वो बेड़ा पेष्ट हंगरी में होता है तो राइट आंसर क्या होगा बुड़ा पेष्ट हंगरी डी is the right answer बढ़ते हैं नेस्ट कोश्चन की तरब परसंख्या 85 की बात करते हैं पूछा जाता है निम्लिकित में से कौन ललित कला अकेदमी का पबिकेशन है परसंख्या 86 के एक बात करते हैं पूछा जाता है परसेद चितर गोयरनिका के चितरकार है अब संस में हैं ब्रांक, रैफेल, पिकासो, माइकल अंजलो गोयरनिका के चितरकार कोन है, गोयरनिका किस ने चितर किया है आप जानते हैं पाबलो रूइ पिकासो, रैट आंसर बनेंगे बी के साथ रैट आंसर लगाना पड़ेगा पाबलो रूइ पिकासो is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरह प्रसंख्या 87 पूछा जा रहा है बढ़ते हैं next questions की तरह पर संख्या 88 पूछा जाता है ओपेक कहते हैं ओपेक कहते हैं पारदर्सी रंगों को पेस्टल रंगों को अपारदर्सी रंगों को या फिर आयल रंगों को ओपेक किसे कहा जाता है ओपेक किसे कहा जाता है तो ओपेक अपारदर्सी रंगों को कहा जा भील पितोरा से या फिर मंडाना से जमुना देवी का संबंध किस प्रकार की कला से रहा है जमुना देवी का जो संबंध रहा है को मधुबनी कला से रहा है तो राइट आंसर बिहार की मधुबनी बनेगा C is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरफ प्रसंख्या नबे पूछ रहा है हलपा का संबंध है इंडस वैली से, इरान से, मिस्र से या फिर ग्रेक से तो हलपा का जो संबंध रहा है इंडस वैली से ब्लाइजेशन से रहा है फर्स्ट के साथ आंसर लगाईए A is the right answer हो जा रहा है वही हलपा जिसको दयाराम साहनी ने 1901 के से इस बी में खुजा था 1901 में याद रखना बढ़ते हैं next questions की तरफ प्रसंख्या क्यानवे की बात करते है 91 में पूछा जाता है शांती निकेतन किस राज्य में स्थित है पश्यम मंगाल में उत्तर प्रदेश में बिहार में या फिर पंजाब में आप जानते होंगे शांती निकेतन मुलूप से पश्यम मंगाल यानि दीदी वाला बिल्ट का हिस्सा होता है तो एक एसाथ answer से लगाईए पश्यम मंगाल is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरह हम लोग 2010 का paper solve कर रहे हैं और TGT कला special solve कर रहे हैं इसलिए 2010 में कौन कौन से questions पूछे गए उन्हीं के करम में हम लोग आगे बढ़ते हुए आप जानते हैं 2010 में 125 questions पूछे गए थे उसी करम में 92 number questions पे हम लोग हैं बढ़ते हैं next questions की तरह प्रसंख्या 93 पूछा जाता है जमलिकेत में से मूर्थिकार कौन है आपसंस में है हुसेन आरा रजा डीपी राय चोधरी मूर्थिकार के रूप में ज्यादा ख्याती प्राप्त है देवी प्रसाद राय चोधरी का तो right answer कहां से है आप जानते हैं जिसका संबंद और नहीं सोंचास से हो नहीं दिल्ली में स्थित होगा बी के साथ answers लगएगा second is the right answer यानि B is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरह प्रसंख्या 95 पूछा गया है प्राचीन नालंदा विष्विद्या लै किस राजी में स्थित है आप संस में हैं गुजरात राजी उत्तर प्रदेश राजी पश्चिम मेंगाल कुमार गफतर्य प्रथम के द्वारा जो अस्थापित किया जाता है उनहीं के द्वारा है बिहार में आएदा है D के साथ answers लगेगा यानि fourth is the right answer हो जाएगा fourth is the right answer यानि D is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरफ प्रसंख्या 96 में क्या पूछा गया था प्रसंख्या 96 में क्या पूछा गया कहा गया था कांगडा चितरसैली किस राजी के समी पर बिक्षित होती है राजा गोवर्धन चे समय में राजा सामन सिंग के समय में राजा संसार चंद के समय में या फिर राजा हरी सिंग के समय में कांगडा की एकर बात करते हैं तो कांगडा मुरलूप से राजा संसार चंदर के समय में महान योगदान के साथ आगे बढ़ती है, स्वान अकाल पे पहुंचती है, तो B के साथ आपको लगाना होगा, संसार चंदर is the right answer, संसार चंदर is the right answer, बढ़ते हैं, next questions की तरफ, प्रसक्रा 97 की बात कर थे हैं, 97 में प गुलाबी नगर इस दा राइट आंसर यानि एस दा राइट आंसर जैपुर इस दा राइट आंसर पिंक सिटी से कहाँ सता है पर संख्या ठानवे की बात करते हैं 98 में पूछा जाता है निमलिखित में से कौन सा उपन नियासकार नहीं है आपसंस में है प्रेम चंद्र जैसंकर प्रसाद सरद चंद्र या फिर जतिन दास आप देखेंगे यहां पे चारों आपसंस में जतिन दास इस दा राइट आंसर बनेंगे जतिन दास का संबंध उडिसा से रहा है यह अच्छे लेबल के क्या रहे हैं कला डिप्लोमा किये हुए हैं अपने देश वदेश में कला प्रदर्शनिया लगा चुके हैं चित्रकार है इनका संबंध उपन्यासकार से नहीं है तो जतिन दास राइट आंसर लगाईए फोर्थ इस दराइट आंसर यानि जतिन दास इस दराइट आंसर बढ़ते हैं नेश्ट कोस्टन की तरफ पैस संख्छा निन्या ने पे पूछा गया राजा रभी बर्मा किस कला के लिए प्रशिद्ध होते हैं मुर्तिकला के लिए चित्रकला के लिए नाटिकला के लिए फिर न्रतिकला के लिए राजा रभी बर्मा का संबन्ध किससे रहा है राजा रभी बर्मा का संबन्ध मुल्रोफ से चित्रकारी से रहा है आप जानते हैं तो C के साथ आंसर लगाईए, चित्रकला इस दराइट, आंसर N is C is the right आंसर बढ़ते हैं next questions की तरफ, प्रेस संख्यासो आपकी स्क्रिन पे है, पूछा जा रहा है लोग कला पर कौन सी सैली, आधारित है, मुगल सैली, कोटा सैली, किसे नगर सैली या फिर बसोहली सैली तो लोग कला पर आधारित सैली का नाम क्या होता है, लोग कला पर आधारित सैली, बशोहली सैली होती है, D के साथ आंसर बनेगा, D is the right आंसर बढ़ते हैं next questions की तरफ, 101 number questions कह रहा है, लोग कला चित्रों का माध्यम क्या है, आपसंस में है पेस्टल रंग, गोंद मिले हुए मिट्टी के रंग, एक्रेलिक रंग या फिर तैलर रंग तो लोग कला की चित्रों का जो माध्यम रहा है, वो माध्यम क्या रहा है, वो रहा है, गोंद लगे मिट्टी को रंग, राइट आंसर, C के साथ लगा ना होगा, गोंद लगा, मिट्टी के रंग, राइट आंसर बनेगा, C is the right आंसर बढ़ते हैं, next questions की तरफ, प्रतम धातु निर्मित नर्तकी की मूर्ती कहां पे है, हडपा में है, बिलारी में है, मोहन जुदालो में है, या फिर राइगण में है, डांसिंग करल मूलूप से कहां पाई जाती है, तो जिसे हम लोग मृत्गों का टीला के नाम से पुकारते हैं, राइट अंसर वही होगा, मृत्गों का टीला इस दा राइट अंसर यानि, बी इस दा राइट अंसर, मोहन जुदालो इस दा राइट अंसर, वही मोहन जुदालो जिसे आड़े बनर जी यानि राखाल दाज बनर जी के द्वारा, 1922 में खोजा जाता है, 1922 में उत्ख कारी किसने की थी जमीन को बनाने का गाम असित कुमार हल्दर का रहा है राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाना असित कुमार हल्दर इस दर राइट आंसर असित कुमार हल्दर मकबूल फिदा हुशेन इस दर राइट आंसर मकबूल फिदा हुशेन जिसने घोड़ा बनाया थ आप जानते हैं घूना बनाया था भारत माता बनाया था बहुत सारी रचना की उसका है जमीन याद रखना मकभूल फिदा हुशेन से बनेंगे। कौन सा तेल रहा है, अपसंस में है सरसो का तेल, अखरोड का तेल, अरसी का तेल या फिर सोया का तेल, तो तेली चित्रन के माद्धे में मुलूप से कौन सा तेल प्रयोग किया जाता था, तो वो तेल होता था, अरसी का तेल, बी के साथ अंसर लगाईए, बी इस दा राइट answer B is the right answer next बढ़ते हैं next questions की तरफ प्रसंग 605 की बात करते हैं 105 में पुछा गया किसी ठोस को कितनी सतहे होती हैं किसी ठोस की किती सतहे तीन सतह चार सतह चार सतह या फिर आठ सतह तो ठोस के सतहों की बात पुछी जा रही है आप जानते होंगे 12 भुजा होता है 6 फलक होते हैं 6 फलक होंगे 3 आयाम होगा 12 भुजा होगा तो सतह कितनी होगी सतह भी मुलुरूप से कितनी बताई जाएगी 6 सतह होगी बाइट आंसर B के साथ लगाईएगा प्रसंग 606 की बात करते हैं 106 में पूछा जाता है Michael Angelo थे चतरकार थे, लेखक थे, मूर्थिकार थे, संगीत कार थे Michael Angelo का संबन्ध किस से रहा है आप जानते हैं Michael Angelo यह उरोप वाले हैं पुनर जागरन काल के होते हैं बहुत अच्छा क्या होता है यह मूर्थिकार होता है B के साथ answers लगाना होगा मूर्थिकार is the right answer यानि second is the right answer बढ़ते हैं नेक्ट कोस्टन के तरह प्रसंग खैक सो साथ पूछा जा रहा है उदय गिरी और खंड गिरी के वुफा किस काल की मानी जाती है गुपते रा की मानी जाती है शुंग काल की मानी जाती है मौर्य काल की मानी जाती है या फिर कुशान काल की मानी जाती है तो उदय गिरी और खंड गिरी की जुको भाएं होती है मुल्रूफिकार का सम्बंध किस से रहा है शुंग काल से रहा है C के साथ answers लगाना C is the right answer यानि शुंग काल is the right answer C is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरफ पसंख्याक 108 पूछा जाता है 108 में पूछा गया विश्णू धर्मोत्तर पुराण किस कालका है मौरे कालका है, शुंग कालका है गुत कालका है या फिर कुशान कालका है विश्णू धर्मोत्तर पुराण किस कालका है विश्णू धर्मोत्तर पुराण किस कालका है विश्णू धर्मोत्तर पुराण का संबंध मौल रूपशे गुत कालका रहा है राइट आंसर आपको B के साथ लगाना होगा B is the right answer and second is the right answer बढ़ते हैं नेक्ट कोश्चन की तरफ प्रसंख एक सो नो की बात करते हैं वन हंडेट टाइन ने पूछा गया सिल्प रतन के लेखक कौन थे आपसंस में हैं भरत मुनी थे स्री कुमार थे या सोधर पंडित थे आफिर नमेशे कोई ने सिल्प रतन के लेखक कौन हैं सिल्प रतन के लेखक कौन हैं अंसर्स क्या बनेगा सिल्प रतन के लिए आप स्री कुमार लगाईएगा सिल्प रतन के लिए आप स्री कुमार लगाईएगा सिल्प रतन के लिए आप स्री कुमार लगाईएगा अमरावती अस्तूफ कहां पे है अमरावती अस्तूफ कहां पे है तो अमरावती अस्तूफ करनाटका में है राइट अंसर C के साथ लगाई है करनाटक is the right answer and C is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरफ परसंख 711 पूँचा जा रहा है केजी सुब्रमन्यम का प्रसिद धम्यूरल किस सहर में बना हुआ है दिल्ली में है, लखनो में है, मुंबई में है या फिर बनारस में है केजी सुब्रमन्यम का प्रसिद धम्यूरल कहां पे है तो लखनोव में है रबिंद्राले लखनोव चारवाग के पास पाया जाता है राइट आंसर शी के साथ लगाईए लखनोव इस दराइट आंसर बढ़ते हैं नेक्ट कोस्टन की तरफ प्रसंख्या 112 पूछा जा रहा है अल्टा मीरा की गुफाएं किस जानमर का चितर दिखाई देती हैं बैल का, भालू का, हाथी का, जंगली भैसे का तो अल्टा मीरा की गुफाओं पे कौन सा जानमर दिखाई देता है आप देखेंगे अगर धंग से तो जंगली भैसा दिखाई देगा 4th is the right answer अल्टा मीरा में लगभग लगभग 1.500 चितर दिखाई देते हैं याद रखना 1.500 चितर लेकिन जंगली भैसा का चितरन दिखाई देता है 4th के साथ आंसर लगाईए D is the right answer बन जाएगा प्रसंख्या 113 की बात करते हैं पूछा गया गोथिक कला मुखितिया है चितर कला है अस्थापतिकला है मुखितिकला है या फिर यूद्धकला गोथिक कला का मुखितिया है रूप क्या होता है गोथिक कला का शंबंध अस्थापतिकला से होता है C के साथ आंसर बनेगा स्थापत तकला is the right answer यानि C is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरफ प्रशंख्याक 114 की बात करते हैं पूछा गया पुनरुथान कला का केंदर था जर्मनी था, इटली था, इंग्लेंड था, फ्रांस था पुनरुथान कला का केंदर क्या रहा है पुनरुथान कला केंदर, इटली माना जाता था C के साथ answers लगाना होगा इटली is the right answer, यानि C is the right answer C is the right answer आफ जानते हैं 2010 का पेपर हम लोग solve कर रहे हैं उसमें जो questions है, 125 questions थे उसी करम में हम लोग 115 नमबर questions पे पहुँच चुके हैं पूछा गया, Albert Durer किस देस्ट का कला कार था आफसंस में हैं इटली का, Holland का, France का, फ्रांस का एफर जर्मनी का Albert Durer किस देस्ट का कला कार रहा है Albert Durer की अगर हम लोग बात करें तो जर्मनी का कला कार रहा है राइट answer आफको 4th के साथ लगाना होगा जर्मनी is the right answer and D is the right answer आफ जानते होंगे किते questions यहाँ पर अपडेटेट पूछे जा रहा है प्रसंख्याग 16 की बात करते हैं पूछा जा रहा है कला कार का एक दल जो सिर्फ ग्रामेड दरश्य और जंगल का ही चित्रन करता था वह कौन सा रहा है तो वह रहा है बार्बियन गुरूप रोकोको गुरूप रिती कादी गूद या फिर यतार्थ वादी गुरूप तो एक दरिश्य ऐसा रहा जो केवल और केवल ग्रामेड वरश्यों को हिच्चत्रत करता रहा उस दल का नाम आपको बताना था कि बार्बियन गुरूप होता है रोकोको गुरूप होता है रिती वादी गुरूप होता है या फिर यतार्थ वादी गुरूप होता है तो कॉलाकारों का वह दल रहा है मुलूप से कौन सा बार्बियन गुरूप रहा है एक इसाथ अंसर्स लगाना होगा बार बीजियन गुरूप इस दा राइट आंसर यानि A इस दा राइट आंसर बढ़ते हैं नेस्ट कोस्टन की तरफ प्रसंख्या 117 की बात करेंगे पूछा गया है पाल सेंजा किस कला अंदुलन की अंतरगत आते हैं प्रभाववाद नो प्रभाववाद उत्तर प्रभाववाद या फिर स्वाचंद वाद पाल सेंजा की अगर बात करते हैं पाल सेंजा का संबन्ध किस से रहा है उत्तर प्रभाववाद से रहा है तो आपको लगाना होगा B is the right answer बढ़ते हैं next question की तरफ Pardon भिश लिया गया David की painting More शुकरात की मृतिवो किस कला की अंतरगत आती है David की painting शुकरात की मृतिवो किस कला की अंतरगत आती है I am finished I am finished the right answer B is the right answer B is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरब प्रसंख्या 111 की बात करते हैं पूछा गया Jackson पोरलाग किस देश का रहने वाला कलाकार था absence में है England का रहा Germany का रहा, America का रहा है फिर France का रहा है Jackson पोलाग किस देश का रहने वाला था Jackson पोलाग किस देश का रहने वाला था तो अमेरिका का अच्छा जितरकार माना जाता है आपको B के साथ answers लगाना होगा America is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरब प्रसंख्या 120 पूछा जा रहा है तेवोदारे जोरो किन तेवोदारे जिरो को किस कला अंदोलन के अंतरगत आते हैं तेवोदारो जिरेंश को मुलूप से किस कला अंदोलन के अंतरगत आते हैं तो इनका संबंध मुलूप से जो रहा है रोमांस वाद के साथ रहा है तो आपको B के साथ answers लगाना होगा रोमांस वाद इस दराइट answer यानि B इस दराइट answer बढ़ते हैं next questions की तरब प्रस संख्या 121 पूछा जा रहा है हिंदू कभी केसों की करती रसिक प्रिया रसिक प्रिया पर किस मुगल सासक ने चितर बनमाये थे साहजहा ने हुमायू ने अकबर ने या फिर बाबर ने रसिक प्रिया केसों की अच्छी रचना मानी जाती है रसिक प्रिया पर चितरन का कारे किस ने करवाया था रसिक प्रिया पर चितरन का कारे मुलूप से अनपर राजा अकबर के द्वारा करवाया गया था राइट answer second के साथ लगाना B is the right answer बन रहा है अकबर is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरफ प्रसंख्या 122 पूछा जा रहा है निहाल अचंदर किस राजपुत सैली का चितरकार रहा मेवाल का, कोटा का, किसनगड का या फिर जैपूर का तो निहाल अचंदर अच्छा सैली का चितरकार रहा है बहुत फेमस शैली रही है आप जानते हैं बनी ठनी जहां पे चितरन होता है राधा की रूप में राइट आंसर किसनगड बनेगा B is the right answer लगाना B is the right answer बढ़ते हैं next questions की तरफ प्रसंख्या 120 की बात करते हैं 123 में पूछा जा रहा है बढ़ते हैं next questions की तरफ प्रसंख्या 124 की बात करते हैं 124 में पूछा जा रहा है भीम बेटका से प्राप्त होने वाला सेल इचितर अधिकतर कहां बना हुआ है फर्स पर, दिवार और छत पर, मुंडेरों पर या फिर गुफाओं के द्वार पर आप देखेंगे भीम बेटका में ज़्यादा तर जो डाटा मिलता है दिवार और छतों पर मिलता है तो राइट अंसर क्या लगाना पड़ेगा C is the right answer यानि दिवार और छत is the right answer C is the right answer बढ़ते हैं नेक्ट कोश्चन्स की तरफ अंतिम कोश्चन्स 125 नमबर कोश्चन्स कह रहा है राजस्थान के माउंट आबू में जो जैन मंदिर के लिए प्रसिद्ध है जाना जाता है आबू मंदिर के रूप में रनकपूर मंदिर के रूप में दिलवारा मंदिर के रूप में और फिर संग मरमर मंदिर के रूप में राइट अमसर्शी के साथ लगा लीजे, हमें उम्मेद है कि आप लोगों को यहां से भी कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा, ये समझ में आ गया होगा कि 2010 में पेपर कैसा पूछा गया था, 125 questions कैसे आये थे, इसमें से आप कितना सही सही जानते हैं, इमानदारी के साथ तो उसमें लोगों के सही होने के chances बहुत जादे हैं, लेकिन फिर भी questions tough रहे हैं, moderate paper रहा है, ओबराल अगर हम बात करें पेपर की, तो ये easy to moderate paper रहा है, क्योंकि आपने पढ़ रखा है, इसलिए easy है, जो नहीं पढ़ा है, वो moderate है, इसलिए easy to moderate मैं कह रहा हूँ, मिलते हैं शुर्में तब तक के लिए, जए हिंद